नमस्कार दोस्तों में राम बदुलीका है तो आγे thinking की वीडियों में देखते हैं छेना और भिण्डी कि सब्जी बहुत ही पॉस्टिक है और ट्रेश्टी भी है तो आएए देखते हैं इसे बनाने की वीधी वैसे तो भिंदी के बहुत सारे प्यादे हैं, जैसे कि डाइब्टीज के लिए भी यह मददकार है और आगों की रोशनी के लिए भी यह फैयदेमंद है, इस्किन हेलदी, इसकिन के लिए भी अच्छा होता है, प्रेगनेंट लेडिज के लिए भी अच्छा होता है, और सबसे मज़दार बात है कि ये वेट लोस करने में भी बहुत थी फायदेमंध होता है भिंडी और छेना की सबजी बिनाने के लिए हमें ये सब समान क्या सकता पड़ेगी, ये 500 ग्राम भिंडी है, तिन मिडियम प्याज कटा हुआ है, और 100 ग्राम छेना है, मीट मसाला है, हल्दी है, नमक है, लाल मिर्च पाउडर है, धनिया पाउडर है, कसूरी मेथी है, गरम म साला है, जीरा राई फोरन के लिए है, तो हम भिंडी को इस तरह से काट लेंगे, आगे और पीछे का भाग को, इसको दो भाग कर लेंगे, कुछ इस तरह से, देखे जिसे इस तरह से, जो सभी भिंडी को इस तरह से काट लिए है, तो हम ग्यास ओन करके कराही को चिठाएं कराही गरम हो गया इसमें तेल को डालेंगे तो तेल हमारा गरम हो गया है इसमें हम डिप फ्राइब करेंगे भिंदी को डालके हाई फ्लेम के तो हमारा भिंदी फ्राइब हो चुका है अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे 5-6 मिनट इसमें टाइम लगा है फ्राइब करने में अब इसमें प्याज को भी फ्राइब कर लेंगे तो प्याज भी मारा फ्राइब हो गया है चार से पांच मिनट लगा है इसको फ्राइब करने में इसे भी निकाल लेंगे सब तेज आच पनी फ्राइब करना है तो हम इसमें से तेल को निकाल दिये हैं दो चमच तेल को रहने दिये हैं अब इसमें फोरन को डालेंगे राई और जीरा इसे भूंज लेंगे तो फोरन मारा लाल हो चुका है अब इसमें बिंडी को और प्याज को डाल देंगे इसे मिला लेंगे इसमें सभी मिसाल मसाले को भी डाल देंगे फल्दी डालेंगे जो सब चाय चमच से एक डेर चमच के करीब लिए हुए हैं दनिया पाउडर अब हम आज को मेडियम कर लेंगे अब सभी मसाले को इसमें डालेंगे अब हम इसमें चेना को डालेंगे तो हम चेना डालने के बाद एक मिनट तक भूज लिए हैं और अब हम सबसे लास में नमक अपने स्वात के नुसार इसमें डालेंगे एक मिनट और भूज लेंगे तो हम अब इसमें हम एक कप के करीब पानी डालेंगे तो हम गयास आफ कर देंगे हमारा सब्जी देखे तैयार हो चुका है बनके अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे तो देखे मारा सब्जी बनके तैयार है आप लोग भी बनाईए और मेरा कॉमेंट बॉक्स में बताईए कि कैसी बनी है तो आज के वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, स्रियर करें और मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कियें तो प्लीज सब्सक्राइब करें और मेरे पेज रवी मदिलिका को भी फॉलो करें थैंक यू